So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे REC की, साथ ही कुछ मल्टीपल शेयर्स को भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। REC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक चार सौ चौबीस रुपये दस पैसे के लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ हमें नज़र आया है। चार रुपये चालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में एक बड़ी बढ़त भी हमें देखने को यहाँ पर मिली है। 1.05% के बेसिस पे स्टॉक में हमें ग्रोथ नज़र आती है और यही ग्रोथ आगे भी ऐसे ही कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि शेयर में कंसिस्टेंसी के साथ रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। हालांकि लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक में थोड़ी बहुत गिरावट रही थी, बट एट the end stock ने अच्छे रिटर्न्स दिए। यहाँ पर मॉर्निंग में भी ये शेयर काफ़ी हद तक गिरा। यहाँ पर अगर देखें मॉर्निंग से लेके नौ पंद्रह से नौ पैंतालीस तक स्टॉक तीन रुपये अस्सी पैसे के अराउंड गिर गया, but at the end stock अगर देखें तो यहाँ पर नौ पैंतालीस से ग्यारह पचपन तक शेयर अगर देखें तो यहाँ पर तेरह रुपये तक बढ़ा। फिर उसके बाद स्टॉक में अगेन गिरावट आई पाँच रुपये बीस पैसे तक की। और यहाँ पर अगर देखिए स्टॉक में एक रैपिड ग्रोथ भी आई, स्टॉक थोड़ा बहुत हल्का गिरा भी। ये चीज़ें हम स्टॉक में काफ़ी टाइम से देखते आ रहे हैं। पाँच दिन में रिटर्न्स की बात करें तो यहाँ पर तेरह रुपये तक के रिटर्न है, एक महीने में चौंतीस रुपये तक के, छः महीने में दो सौ उनसाठ रुपये और एक साल में तीन सौ एक रुपये। तो यहाँ पर ग्रोथ काफ़ी अच्छी रही है शेयर में काफ़ी हद तक। यहाँ पर अगर देखो स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ रहा है और आगे भी हम देख, देख सकते हैं कि स्टॉक में ऐसी ही एक बढ़त हमें देखने को मिलेगी। शेयर में अगर देखें तो एक बड़ी बड़ा यहाँ पर एक प्रोजेक्ट साइन हुआ है। REC लिमिटेड और RVNL ने लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ का MOU यहाँ पर साइन किया है फाइनेंस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए। तो ये बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ, सामने आ रही है। RVNL और REC दोनों ने ही ये प्रोजेक्ट यहाँ पर साइन किया है, जिसकी वजह से अगर देखें तो यहाँ पर शेयर में एक बड़ा जंप हमें देखने को मिला। और ये वही अगर देखें तो आने वाले पाँच सालों के लिए प्रोजेक्ट होने वाला है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस प्रोजेक्ट के अंदर इंक्लूड है Logistic hubs, rail, road, port and metro. लगभग ये इन सब चीज़ों पर लगभग आने वाले पाँच सालों तक काम करने वाले हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और इसी की वजह से स्टॉक में इतना बड़ा जंप हमें देखने को मिला है और ये बड़ी न्यूज़ है, काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। तो आरईसी लिमिटेड में एक रैपिड ग्रोथ रही भी और शेयर बाद में गिरा भी, बट स्टॉक में न्यूज़ बढ़ी है। तो क्या आने वाले टाइम में आरईसी जो है एक बोनस का अनाउंसमेंट कर सकता है? तो इसका आंसर है हाँ यस, बिल्कुल कंपनी में बोनस भी हमें मिल सकता है, आ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें स्टॉक काफ़ी हद तक ओवर वैल्यूड हो गया है और जो पीएफसी है, जिस पीएफसी ने आरईसी को अक्वायर किया है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। और पीएफसी ने हाल ही में 2023 में बोनस का अनाउंसमेंट किया और वही अगर देखें यही चीज़ आरईसी में भी होती हुई हमें नज़र आ सकती है। आरईसी कहीं ना कहीं एक बोनस का अनाउंसमेंट कर सकता है। 2016 में कंपनी की ओर से पहली बार वन एस टू वन का बोनस दिया गया, फिर 2022 में वन एस टू थ्री का बोनस दिया गया और हमें पूरी उम्मीद है कि आगे भी आरईसी की ओर से एक तगड़ा बोनस दिया जा सकता है, क्योंकि इसके प्राइस को भी अगर देखो, इसके प्राइस को देखते हुए ऐसा लगता है कि यहाँ कंपनी बोनस देने वाली है, क्योंकि यहाँ पर इसके प्राइस में काफ़ी बड़े इम्प्रूवमेंट हमें नज़र आ रहे हैं। तो इस ची-, इस चीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। वही अगर देखें वॉल्यूम भी काफ़ी बढ़ रहा है स्टॉक में, डे बाय डे शेयर में काफ़ी हद तक बाइंग भी होती रही होती रही है। एक करोड़ के राउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें आज भी देखने को मिला। यस्टरडे की बात करें तो एक करोड़ का ट्रेड वैल्यू हमें यस्टरडे भी देखने को मिला था। तो हाई वॉल्यूम के साथ डे बाय डे स्टॉक में यहाँ पर बाइंग हो रही है, तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना है। वही अगर देखें तो स्टॉक में जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो भी पॉजिटिव नज़र आते हैं। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर मैं बात करूँ तो 100% लोग हैं इस शेयर में जो बाय करने के लिए कहते हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। 100% लोगों की ओर से स्टॉक में बाय करने के लिए कहा जा रहा है, बाय रेटिंग दी जा रही है, तो ये भी कुछ अच्छे पॉजिटिव पॉइंट्स हमें नज़र आ जाते हैं। अब बारी आती है इसके लेवल्स की कि लेवल्स किस तरीके से आरईसी में परफॉर्म कर रहे हैं। तो इन चीज़ों को हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे और 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर जो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशंस हमने जिन लेवल्स की बात की उन्हीं लेवल्स के अराउंड ये शेयर घूमता हुआ आज भी नज़र आता है। और वही अगर देखें तो स्टॉक में आज तो अच्छी तेज़ी रही, स्टॉक काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ा। और वही अगर देखें जो डाउन साइड की ओर से जो सपोर्ट है, जो पहले भी इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड सपोर्ट ले चुका है और इसी के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक ने सपोर्ट लिया। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे स्टॉक पहले सपोर्ट ले चुका है और आज हुआ क्या, शेयर में अगर देखें आज मॉर्निंग में ही एक बढ़त रही, फिर सडन एक डाउन आया, फिर यहाँ से अगेन इसने एक सपोर्ट ले लिया और यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक ने काफ़ी बड़ी ग्रोथ बताई, एक रैपिड ग्रोथ हमें देखने को मिली। और जो प्रीवियस हाई लगाया था स्टॉक ने, जो प्रीवियस इसने हाई लगाया था उसी हाई के अराउंड से अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं गिरावट रही। यहाँ पर भी अगर आप देखो इस लेवल पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था इसने और ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया था और इस पॉइंट से गिरावट आई थी और यहाँ पर एक कंसोलिडेट करने लग गया। आज भी आप देखो यहाँ से स्टॉक में बढ़ा, यहाँ से बढ़त रही और स्टॉक ऊपर की ओर गया, काफ़ी अच्छे रिटर्न मिले। इस लेवल से अगर देखें स्टॉक ने रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लेने के बाद यहाँ पर ये साइडवेज हो गया। तो एग्जैक्टली जो प्रीवियस ट्रेडिंग सीजन हमने देखा वैसी ही चीज़ें यहाँ पर भी हमें देखने को मिली। बट शेयर में आप पॉजिटिव रहो, एज अ लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से भी अगर आप देखोगे तो पॉजिटिव रह सकते हो। और वही अगर आप देखो शेयर में काफ़ी अच्छी चीज़ें क्रिएट हो रही हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं बताऊँ स्टॉक में अच्छे ब्रेकआउट्स हमें मिले हैं और आने वाले टाइम में स्टॉक में जो रिटर्न्स हैं हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शेयर में काफ़ी अच्छे रिटर्न हमें देखने को मिले, लगभग 140, 145, 150 के अराउंड जाए स्टॉक। यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से प्राइस एक्शन ने भी वर्क किया, जैसे यहाँ पर सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के ब्रेकडाउन के बाद गिरावट रही, इस पॉइंट से स्टॉक गिरा है, इस पॉइंट से भी स्टॉक गिरा, फिर अगेन एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना, फिर ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर गया और इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट भी मिला। स्टॉक ने यहाँ पर सस्टेन किया और अब यहाँ से ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ से ग्रोथ में पूरी हम उम्मीद रख रहे हैं कि यहाँ से एक तगड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। और वही अगर देखिए स्टॉक अगर कल के दिन इस रेंज को ब्रेक कर देता है तो यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम, एक बड़ी बढ़त बिल्कुल आने वाली है। इस चीज़ के बारे में आपको ध्यान रखना है। और नए हाई स्टॉक अगर देखें आने वाले टाइम में भी क्रिएट कर सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये पिछले कुछ टाइम से एक रैपिड ग्रोथ बता रहा है। कई रेंज इसने ब्रेक की है, कई बड़ी रेंज को इसने ब्रेक किया है और एक नया हाई बनाने के लिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये शेयर रेडी है। एक नए हाई के लिए यहाँ पर इस स्टॉक में आप रेडी रह सकते हो। और वही अगर देखें शॉर्ट टर्म बेसिस पे भी अगर हम देखें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर देखें स्टॉक में हमें किन चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए, तो यहाँ पर अगर देखें इस पर्टिकुलर रेंज पर एक रिस्पेक्ट, एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी यहीं पर सपोर्ट लिया था, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो हो सकता है यहाँ पर गिरावट आए, यहाँ से एक सपोर्ट ले और सपोर्ट लेके ऊपर की ओर चले जाए। तो ऐसे भी पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। तो हम इस ट्रेड लाइन को रहने देते हैं। तो यहाँ पर इस लेवल के बारे में भी आपको ध्यान देनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक की जिसमें आप, आपको बोनस मिलने वाला है। एक शेयर खरीदते हो तो दूसरा बोनस का शेयर मिलेगा। Integra Essentia limited textile and apparel stock है और सेक्टर का स्टॉक है। दस रुपये साठ पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग है, एक रुपये पचहत्तर पैसे के अराउंड तक के रिटर्न्स भी हमें मिले।
और कंपनी की ओर से अगर देखें तो काफ़ी अच्छा बोनस का अनाउंसमेंट हुआ है और बोनस कंपनी की ओर से दिया जाना है वन एच टू वन का ग्यारह जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले बाय करो, इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। एक शेयर के ऊपर एक बोनस का शेयर और सौ शेयर्स के ऊपर सौ बोनस के शेयर्स आपको मिल सकते हैं। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस कर लेना। Thank you.